शादियों में मिलने वाले gulab jamun तो सबके पसंदीदा होते हैं, पर वो बनते कैसे हैं, कैसा उनका स्वाद होता है, ये हम कैसे घर पर बनाएं, ये सारी जो ट्रिक्स हैं वो हम घर पर नहीं यूज़ कर पाते क्योंकि हमें पता ही नहीं होता है। तो आज मैं आपको वैसे ही gulab jamun बना के दिखाऊंगी, बिल्कुल शादियों वाले। तो चलिए फिर ज़्यादा वक्त नहीं लेते हैं, इस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो gulab jamun बनाने के लिए सबसे पहले हमें जो है छेना लगाना पड़ता है। छेना लगाने के लिए यहाँ पर मैंने एक जो है पैन लिया है और गैस जो है मैंने हाई फ्लेम पे रखी है। यहाँ पर जो है मैं डालूंगी दो पैकेट जो है वो दूध के डालूंगी, क्योंकि हम जब छेना लगाएंगे तो हम दूध को फाड़ेंगे। तो छेना लगाने के लिए जो दूध है ना वो फुल क्रीम यानी फुल फैट नहीं लेते हैं, हमेशा मीडियम फैट वाला ही दूध लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर मीडियम फैट वाला ही दूध लिया है और इसे अब हम एक उबाला आने तक जो है वेट करेंगे। उबाला आने पे ही हम जो है दूध को फाड़ते हैं, उससे पहले नहीं फाड़ते हैं। लीजिए देखिए उबाला जो है वो आ गया है दूध में। और अब जैसे ही उबाला आएगा हम जो है गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे, क्योंकि जो है उबाला के बाद हमें जो है दूध को फाड़ना होगा। देखिए उबाला आ चुका है और अब हमने गैस का जो फ्लेम है वो ऑफ कर दिया है। जैसे ही उबाला आएगा तो एकदम से नहीं हमें दूध को फाड़ना है, थोड़ा सा ठंडा होने देना है उसके बाद। तो अब यहाँ पर मैंने जो है विनेगर डाला है। विनेगर यानी सिरके में ना मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया था और अब इसमें जो है थोड़ा थोड़ा करके जो है हम विनेगर डालेंगे। एक साथ जो है हम दूध नहीं फाड़ते हैं, नहीं तो जो छेना होता है वो सॉफ्ट नहीं बनता है और बिल्कुल भी मतलब जैसा कि हमें चाहिए है gulab jamun बनाने के लिए वैसा नहीं बनेगा। तो आप धीरे धीरे करके ही विनेगर इसमें डालिएगा। तो लीजिए देखिए दूध जो है वो फट गया और छेना देखिए कितना बढ़िया बना है और बिल्कुल अच्छा लग रहा है और थोड़ा सा ये सॉफ्ट भी लग रहा है और जैसे हमें चाहिए है gulab jamun बनाने के लिए वैसा ही छेना बन के तैयार हुआ है। तो अब जो है हम सारा पानी छेने में से अलग कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक कपड़ा लिया है, आप कोई भी अगर आप चाहें तो आप कपड़ा ले सकते हैं। और अब मैं इसमें से जितना भी छेना है वो सारा पानी में से अलग कर लूँगी और इसे जो है मैं वॉश कर लूँगी। वॉश हम इसलिए करेंगे ताकि इसमें जो विनेगर का एक स्मेल है वो ना रहे, बिल्कुल ये जो है बिल्कुल भी इसमें स्मेल ना रहे और ये बहुत ही अच्छा छेना बनकर तैयार हो। तो हमने इसे एक पानी से, नॉर्मल पानी से जो है वो धो लिया है। अब जो है इसे निचोड़ लेंगे, अच्छे से निचोड़ लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी ना रहे, क्योंकि छेना में जो है वो पानी नहीं रहता है। तो इसे निचोड़ के अच्छे से हम छेना बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए सारा पानी जो है वो निचड़ गया है इसमें से। देखिए बिल्कुल भी पानी नहीं है अब इसमें छेने में से। और अब हम इसे एक बाउल में निकाल देंगे और हमारा जो छेना है वो बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही बढ़िया छेना बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए छेना बन गया है। अब है हम gulab jamun ki chasni बना लेते हैं।
चाशनी की बनाने के लिए मैंने यहाँ पर जो है वो एक कटोरी जो चीनी ली है और आधा मतलब पूरी कटोरी से थोड़ा सा कम पानी लिया है। दो कप लूँगी मैं यहाँ पर पानी। और देखिए यहाँ पर जो है इसमें जो है मैं डालूँगी इलायची फ्लेवर के लिए। बहुत ही अच्छा टेस्ट देती है हरी इलायची। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हमें जो चाशनी बनानी है ना, वो कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, बिना तार वाली ही चाशनी बनानी है, बस थोड़ी सी चिपचिपी हो। तो जब चाशनी बनेगी ना, आप उसको हाथ से जो है उंगलियों से चेक भी कर लीजिएगा, चाशनी जो है वो चिपचिपी होनी चाहिए, तार वाली नहीं होनी चाहिए। बस देखिए उबाला ही आ जाएगा इसमें। और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे जैसे ये जो है थोड़ा सा इसमें उबाला आ जाएगा। और देखिए चाशनी जो है उसमें उबाला आ गया और वो कम भी हो गया, गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया। और देखिए मेरी जो चाशनी है वो चिपचिपी है, कोई तार वाली नहीं है। तो लीजिए चाशनी जो है वो बनकर तैयार हो गई है। और अब जो है हम gulab jamun का मिक्सचर बना लेते हैं। यहाँ पर एक दिन पहले मैंने खोया जो है बनाकर तैयार कर लिया था, होममेड खोया है बिल्कुल, एंड बहुत हेल्दी भी है। और इसे ग्रेट कर लिया है मैंने। और उसके बाद जो है यहाँ पर मैंने जो छेना बनाकर तैयार किया था उसे भी हाथ से मसल कर जो है वो इसमें तोड़ कर डाल देंगे। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है छेना भी और खोया भी, दोनों ही होममेड है, दोनों ही बहुत हेल्दी हैं। मार्केट वाले में थोड़ा सा अच्छा नहीं होता है, तो आप भी बिल्कुल ऐसे ही बनाइएगा खोया भी और छेना भी। तो अब जो है हम छेना और खोया को जो है अच्छे से मसल लेंगे और दोनों को जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए और बहुत ही बढ़िया हमारे gulab jamun बनकर तैयार हों। देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है मिक्सचर। अब जो है इसमें मिक्सचर सॉफ्ट होने के बाद जो है इसमें मैं डालूंगी मैदा। मैदे से क्या होगा कि जो हमारे gulab jamun है ना उसके उसमें जो है क्रैक्स नहीं आएंगे, वो टूटेंगे नहीं और बहुत ही बढ़िया बनेंगे। gulab jamun को जो है इन छेने और खोए के साथ जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे भी जो है मसल मसल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जितना आप मतलब इसको मसलेंगे उतना अच्छा होगा, पर ज़्यादा भी नहीं मसलना है ताकि इसमें ऑयल नहीं निकलना चाहिए। और अब अब मैंने इसमें जो है डाला है बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर को मैंने पानी में घोल लिया था और उसके बाद तब डाला है ताकि जो बेकिंग पाउडर है वो थोड़ा एक्टिवेट हो जाए। और इससे क्या होगा कि जो gulab jamun है ना वो बड़े सॉफ्ट बनेंगे और खाने में उतने ही स्वाद होंगे। लीजिए बेकिंग पाउडर को जो है मैंने अच्छे से मिक्सचर में मिक्स कर लिया है और एक सॉफ्ट सा जो है डो बनाकर हमने तैयार कर लिया है। अब मैं इसमें छोटे-छोटे से जो है थोड़ा सा मिक्सचर लूँगी और इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लूँगी, जो कि हमें एक शेप देनी है। हम इसको लंबी वाली शेप देंगे जैसे कि शादी वगैरह पे मिलते हैं gulab jamun, ऐसे ही मैंने छोटे-छोटे पीसेस बना लिए हैं। और अब मैं इसे जो है वो शेप दे दूँगी, एक लंबी शेप दूंगी।
आप जो है गोल भी दे सकते हैं। तो गोल वाले ऑलरेडी मैं बना चुकी हूँ और ऊपर लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैं मेंशन कर दूँगी। आप वहाँ पर जाके गोल वाले gulab jamun भी देख सकते हैं, वो भी बहुत ही स्वाद बने हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। लीजिए, ऐसी जो है हमने एक शेप दे दी है और बाकी भी जो मिक्सचर है उन्हें भी ऐसे ही हम शेप दे लेंगे। एक लंबी वाली gulab jamun की शेप देंगे, जैसा कि शादी वगैरह पे और बाज़ार में जैसे मिलते हैं ना हलवाई वाले, वैसे ही gulab jamun. तो लीजिए, ऐसे ही बाकियों को भी मैंने शेप दे दी है और सारे ही बनकर तैयार हो गए हैं। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं और जब ये बनकर तैयार होंगे खाने में उतने ही स्वाद होंगे। अब जो है मैंने ऑयल डाल दिया था एक पैन में। ऑयल जो है वो ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और हम जब gulab jamun के डालेंगे तो इनकी जो गैस की फ्लेम है वो लो मीडियम पे ही होनी चाहिए। हाई पे रहेंगी तो एकदम से गर्म हो जाएंगे, ये ऊपर से कलर ले लेंगे पर अंदर से ये बिल्कुल भी नहीं पकते हैं। तो इसे लो फ्लेम पे ही पकाइएगा ताकि इसके ऊपर बाहर से तो अच्छा कलर आए ही और अंदर से भी ये अच्छे से बनकर तैयार हों। देखिए इसके ऊपर कलर आना तैयार हो गया है। देखिए कितने अच्छे से कलर आ गया है। ऐसे ही मैं दूसरी साइड से पलटूंगी और देखिए ऊपर भी आ गए हैं और ऐसे ही कलर इन पे आ गया था। और अब मैंने इन्हें जो है वो चाशनी में डाल दिया है। चाशनी जो है वो थोड़ी सी गर्म कर लीजिएगा, बट ज़्यादा बिल्कुल गर्म नहीं होनी चाहिए। और जैसे ही वहाँ से तैयार हो रहे हैं और आप दूसरे जो है पैन में यानी चाशनी वाले पैन में डाल दीजिएगा ताकि अच्छे से जो चाशनी है ना वो इनके अंदर तक जाए और ये उतनी ही स्वाद और खाने में उतने ही टेस्टी हो। देखिए कितने अच्छे से बनकर तैयार हुए हैं gulab jamun. बहुत ही स्वाद, बहुत ही टेस्टी, इजीली घर पर बन सकते हैं। बाकी भी हमने ऐसे ही बनाकर तैयार कर लिए हैं। थोड़े से इस बारी मैंने ज़्यादा इनको जो है पकाया है, जो जैसे कि kale gulab jamun होते हैं, आपने सुना भी होगा। इन्हें जो है मैं थोड़ा सा ज़्यादा पकाऊंगी। और देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है, आया है gulab jamun का। इन्हें जो है मैंने थोड़ा सा डार्क कर लिया है, जो कि आपने सुना भी होगा kale gulab jamun, वो बिल्कुल ऐसे ही होते हैं। नॉर्मल gulab jamun से थोड़ा सा कलर इनका डार्क होता है। और लीजिए देखिए gulab jamun जो है वो बनकर तैयार हो गए हैं। खाने में उतने ही स्वाद, बिल्कुल हलवाई वाले जैसे कि शादी में मिलते हैं ना, वैसे ही वाले gulab jamun. तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आपको मेरे चैनल पर आने वाली लेटेस्ट वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो मिलती रहे। और अब मैं एक पीस निकाल के आपको दिखाती हूँ कि अंदर से कितने स्वाद और कितने सॉफ्ट बने हैं। लीजिए देखिए मैंने एक पीस निकाला है और इसे कट करके दिखाती हूँ। देखिए कितने इजीली कट हो गए हैं और देखिए कितने बढ़िया और कितने सॉफ्ट बने हैं। तो मेरी वीडियो को वॉच करने के लिए thank you और मेरे चैनल से जुड़े रहिए ताकि आपको मेरे चैनल पर आने वाली लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।